app daily के न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। app daily के न्यू वीडियो में दोस्तों आज हम बात करेंगे secure folder hide file application के बारे में। तो secure folder एप्लीकेशन क्या है दोस्तों और इस एप्लीकेशन को आप कैसे अपने मोबाइल फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं, तो आज की वीडियो में आपको फुल डिटेल के साथ बताऊंगा। तो दोस्तों बात करें secure folder एप्लीकेशन की, तो दोस्तों एप्लीकेशन एक ऐसी एप्लीकेशन है दोस्तों जिसके ज़रिए से आप जो आपके फ़ोटो होते हैं, वीडियो होती है, ऑडियो होती है, फाइल्स होती है, उसको आप यहाँ पर हाइड कर सकते हो, वो भी वन क्लिक में। तो कैसे यूज़ करना है दोस्तों इस एप्लीकेशन को आपके मोबाइल फ़ोन में और कैसे आप इस एप्लीकेशन के ज़रिए से आपके फ़ोटो, वीडियो, फोल्डर होते हैं उनको आप यहाँ पे प्राइवेट कर सकते हैं, तो आज की वीडियो में आपको फुल डिटेल के साथ बताऊंगा। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली कर लेना है इसे ओपन आपके मोबाइल फ़ोन में। जैसे ही आप ओपन करते थे यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे permission welcome to secure folder का ऑप्शन आता है। यहाँ पे आपको प्राइसी पॉलिसी टिक मार्क का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको टिक मार्क कर देना है। इस पर टिक मार्क करने के बाद गेट you start के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। गेट you start पे ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ऑलवेज परमिशन का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। ऊपर की side click to air always permission, तो इस पर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। क्लिक आप जैसे ही करते हो तो यहाँ पे आपको इसको परमिशन दे देनी है एप्लीकेशन को। एप्लीकेशन को परमिशन देने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे कर देना है क्लिक। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको इन चारों चीज़ों को यहाँ पे परमिशन देना पड़ती है। तो एक एक करके आपको चारों को यहाँ पे परमिशन दे देनी है। चारों को परमिशन देने के बाद कंटिन्यू आपको कर देना है। कंटिन्यू आप जैसे करते हो दोस्तों तो जो आपकी जो प्राइवेट फ़ोटो होते हैं, वीडियो होते हैं, उनको अगर आपको हाइड करना है तो उसके लिए आपको लगता है एक पासवर्ड। तो पासवर्ड आपको यहाँ पे करना है सेट। तो कोई भी आप पासवर्ड यहाँ पे सेट कर सकते हो। मैं फिलहाल मैं अभी one two three four simple password यहाँ पे सेट कर देता हूँ। यहाँ पे राइट वाला ऑप्शन आपको मिलता है, आपको कंफर्म पासवर्ड यहाँ पे राइट कर देना है। राइट करने के बाद दोस्तों और एक बार आपको वन टू थ्री जो आपका कंफर्म पासवर्ड है वो आपको डाल देना है। डाल देने के बाद यहाँ पे आपको छोटी मोटी क्वेश्चन पूछता है, favourite what is the birthday date, तो जो भी आपकी बर्थडे डेट है वो आपको डाल देना है। सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेव वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन कुछ इस तरह से ओपन हो जाती है। तो डायरेक्टली मैं आपको बताऊंगा जो आपके फ़ोटो होते हैं, वीडियो होते हैं, उनको आप किस तरह से हाइड कर सकते हैं। तो सिंपली आपको फ़ोटो वाले ऑप्शन पे कर देना है क्लिक। क्लिक आप जैसे ही करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरह से एप्लीकेशन ओपन हो जाती है। मैंने ऑलरेडी पहले एक फ़ोटो हाइड करा था तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे हाइड करके बताता हूँ। तो यहाँ पे प्राइवेट पिक्चर का ऑप्शन आपको मिलता है, अलग अलग तरह के फोल्डर आपको मिल जाते हैं, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद प्लस वाला ऑप्शन आपको मिलता है, प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इमेज का ऑप्शन मिलता है, एडिट फोल्डर का ऑप्शन मिलता है, जो भी आपको ऐड करना है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो इमेज वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो भी आपके फोटोज़ होते हैं वो आपको यहाँ पे शो होने लग जाते हैं। फिर उसके बाद जो भी आपको फोटो को हाइड करना है तो सिंपली उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये सक्सेसफुली जो होता है प्राइवेट पिक्चर जो मैंने फोल्डर सेलेक्ट किया था उस पर वो ये हाइड हो जाता है, प्राइवेट हो जाता है।
जैसा कि आप यहाँ पे लाइव देख सकते हो। बैक साइड आपको आ जाना है। तो दोस्तों इसी तरह आप यहाँ पे वीडियोस भी यहाँ पे आपका जो होता है उनको आप यहाँ पे सिक्योर कर सकते हो, हाइड कर सकते हो। तो सिंपल यहाँ पे आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आपको ब्राउजिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है, प्राइवेट ब्राउजिंग भी आप यहाँ पे कर सकते हो। और साथ ही साथ सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको चेंज पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाता है, अगर आपको आपका पासवर्ड चेंज करना है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको यहाँ पे फिंगर लॉक लगाना है, पिन कोड लगाना है, वेरिफिकेशन जो भी आपको लगाना है वो आप यहाँ पे लगा सकते हो, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों इसी तरह आप इस एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं आपके मोबाइल फ़ोन में। और जो आपके पर्सनल फ़ोटो आते हैं, प्राइवेट फ़ोटो आते हैं, वीडियोस आते हैं, उनका आप इजीली तरीके से यहाँ पे वन क्लिक में हाइड कर सकते हो।